हेलो गाइस, सेकंड पार्ट में हम सबसे पहले ली शिना को ही देखते हैं। यहाँ पर पुलिस उससे पूछताछ कर रही थी कि तुम सच सच बताओ, कहीं तुम ही तो उनके एक्सीडेंट के पीछे ही नहीं हो ना मिस्टर नोजिन के। तभी वो कहती है कि नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। इतने में ही हॉस्पिटल से फ़ोन आता है कि मिस्टर नोजिन को होश आ गया है। इसके बाद सभी भागकर हॉस्पिटल जाते हैं। तभी हमें पता चलता है कि नोजिन को एमनेशिया है, मतलब अब उसे कुछ भी याद नहीं है उसकी पुरानी ज़िंदगी के बारे में कि वो क्या था, उसका क्या नाम है, उसका क्या प्रोफेशन है, उसकी प्रोफेशनल लाइफ क्या है और उसकी सोशल लाइफ क्या है। सब कुछ उसके लिए एकदम नया था। यहाँ पर डॉक्टर कहते हैं कि आपकी कोई फैमिली है? नोजिन कहता है कि मुझे कुछ भी याद नहीं है। तभी यहाँ पर शिना डॉक्टर से बात करती है और उसे सच में पता चलता है कि नोजिन को कुछ भी याद नहीं है। तभी वो अपना दिमाग लगाती है और कहती है कि वो नोजिन की फियांसी है, क्योंकि उसे एक यही रास्ता दिखा था पुलिस से बचने का और नोजिन से बदला लेने का। इसके बाद डॉक्टर नोजिन से उसका इंट्रोडक्शन करवाते हैं कि ये आपकी फियांसी है, क्या आपने इसे पहचाना? नोजिन कहता है कि मेरी कोई फैमिली भी है, सच में ये मेरी फियांसी है, मुझे तो कुछ भी याद नहीं है, मुझे ये भी याद नहीं है कि मैंने इसकी शक्ल पहले देखी है। तभी यहाँ पर डॉक्टर कहते हैं कि प्लीज़ सोचने की कोशिश कीजिए, बट मिस्टर नोजिन को कुछ भी याद नहीं था। तभी शिना को लग रहा था कि अब तो अपना बदला लेकर ही रहेगी और पुलिस भी उसे छोड़ के चली गई थी। मिस्टर नोजिन की एक्स गर्लफ्रेंड सोयंग भी उनसे मिलने के लिए आती है। यहाँ पर वो नोजिन से कहती है कि काफ़ी टाइम हो गया ना, हमने एक दूसरे को देखा नहीं। यहाँ पर नोजिन कहता है कि मैंने तुम्हें कभी देखा भी है, दोनों एक दूसरे को जानते हैं। तभी सोयंग कहती है क्या तुम ये नाटक कर रहे हो मुझे अवॉइड करने का? तभी यहाँ पर मिस्टर नोजन कहते हैं कि सच में क्या आप मुझे जानती हैं? दरअसल मुझे एमनेशिया है, मुझे कुछ भी याद नहीं है मेरी फैमिली के बारे में, फ्रेंड्स के बारे में, लेकिन मुझे अभी भी कुछ याद नहीं आ रहा कि आप कौन हैं। I am sorry but आप जा सकती हैं। नोजन की याददाश्त चली गई थी, बट ये नहीं कि अब वो जीनियस नहीं रहा। यहाँ पर उससे मैथ के क्वेश्चन सॉल्व करवाए जाते हैं तो वो चुटकियों में प्रोफेशनल इंस्ट्रक्टर की तरह उसे सॉल्व कर देता है। क्यों भी उसके सामने कुछ भी नहीं था। शिना उसका ख्याल रखती है, लेकिन अपने बदले के स्टाइल में। यहाँ पर वो उसे वही खाना खिलाती है जिसमें काफ़ी सारे ऑनियन हो और जिससे नोजिन को नफरत थी, बट वो उसे ठूस ठूस कर वही खिलाती है और कहती है तुम्हें पता है ये तुम्हारा फेवरेट फूड था, इसलिए मैं तुम्हें खिला रही हूँ, अच्छा है ना? फिर नोजिन कहता है कि मुझे सच में ही पसंद था। तभी लीशना कहती है कि बिल्कुल तुम ना इसे देखकर बिल्कुल खुश हो जाते थे। यहाँ पर वो उसे साथ साथ में टॉयलेट का पानी भी पिलाती है और वो भी ये कहकर कि एक स्पेशल ड्रिंक है, इसके बाद तुम बहुत हाइड्रेट रहोगे और एकदम एनर्जेटिक, बिल्कुल सुपरमैन की तरह। यहाँ पर सेगी भी अब अब्रॉड से वापस आ गया था। जब उसे पता चलता है कंपनी में जाकर नोजिन का तो एक्सीडेंट हो गया। इसके बाद वो नोजिन से मिलने के लिए हॉस्पिटल जाता है। यहाँ पर जब वो नोजिन से मिलता है तो उसे भी ये जानकर शौक लगता है कि नोजिन को कुछ भी याद नहीं है उसकी ज़िंदगी के बारे में, यहाँ तक कि उसके बेस्ट फ्रेंड के बारे में। दरअसल उसका ब्रदर नहीं है, बस दोनों बेस्ट फ्रेंड हैं और भाई से बढ़कर हैं। वो टॉप कंपनी में ये सब पता चल गया था कि, कि मिस्टर नोजिन का एक्सीडेंट हो गया था। सब बात बिल्कुल न्यूज़ में छा गई थी। इसके बाद उनके फैंस भी काफ़ी ज़्यादा परेशान थे कि हमारे मैथ जीनियस मिस्टर नोजिन को आखिर हुआ क्या है? जिन लीशना से पूछता है कि एक बात बताओ कि हम दोनों मिले कैसे थे? तभी लीशना बताती है कि तुमने मुझे प्रपोज़ कर दिया था, मैं तुम्हारी असिस्टेंट थी, पहले तुम मुझ पर बहुत कहर डालते थे, फिर एक दिन तुमने मुझे प्रपोज़ कर दिया, मैंने तुम्हें रिजेक्ट कर दिया, पर तुमने मेरे पैर पकड़ लिए, फिर मुझे तुम पर थोड़ा तरस आ गया, इसलिए मैंने तुम्हें एक्सेप्ट कर लिया। इसके बाद भी तुमने मेरे साथ बहुत बुरा किया, तुमने मुझे चीट किया, वो भी दूसरी लड़की के साथ, लेकिन मैं फिर भी तुम्हारे साथ हूँ because I really like you and मैं तुम्हें हमेशा प्यार करती रहूँगी। तभी नोजन कहता है क्या मैं इतना बुरा था? तब यहाँ पे लीशना कहती है कि अनफॉर्चुनेटली हाँ तुम थे, बट मैं बहुत ज़्यादा अच्छी हूँ इसलिए मैं तुम्हारे साथ हूँ। सेगी इस बात पर यकीन नहीं कर पा रहा था कि नोजिन को कुछ भी याद नहीं है। यहाँ पर नोजिन से बात करने पर उसे पता चलता है कि लीशना उसकी फियांसी है। इसके बाद लीशना से बात करता है और कहता है कि क्या ये सच है? तभी उसे भी शक होता है कि ऐसे कैसे हो सकता है, वो उसका बेस्ट फ्रेंड है और नोजिन ने तो उसे कभी बताया ही नहीं। इसके बाद लीशना उससे कहती है कि हाँ वो उसे सीक्रेट रखना चाहते थे इसलिए उन्होंने किसी को नहीं बताया। हैं हैं आपको भी नहीं, ये सब सच है, मैं झूठ नहीं बोल रही। सेगी याद करता है कि नोजिन उससे कोई बात छुपा रहा था और वो उसके साथ ट्रिप पर भी जाना चाहता था, शायद वो तुम ही तो नहीं हो। ठीक है मैं इस बात पर यकीन कर सकता हूँ और ये बात ज़्यादा मैटर नहीं करती कि तुम उसकी फियांसी हो या ना हो, बिकॉज़ तुम उसका बहुत ख्याल रखती हो और यही बात मेरे लिए बहुत है एंड मैं इसे मान सकता हूँ। सेगी नोजिन से उसके प्रोफेशनल लाइफ के बारे में बात करने की कोशिश करता है, बट नोजिन के मिजाज तो कुछ अलग ही थे। अब उसका जो एटीट्यूड है वो एकदम डिफरेंट था, लोगों के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा स्वीट बट काफ़ी एरोगेंट भी। सेगी मीडिया पर सबको बताता है कि नोजिन एकदम ठीक है और वो जल्दी ही अपने गोट ऑफ इंस्टीट्यूशन में वापस आ जाएगा, सबको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। और ये सब र्यूमर फैलाना बंद करो कि नोजिन को कुछ हो गया है या फिर उसके साथ कोई दिक्कत है, वो एकदम ठीक है और वो जल्दी ही अपनी पोजीशन को संभाल लेगा। सो प्लीज़ बेकार की र्यूमर्स फैलाना बंद कीजिए। तभी हम एक सस्पिशियस बंदे को देखते हैं जो कि चुपके से सबके जाने पर नोजिन के कमरे में एंटर करता है। यहाँ पर वो नोजिन के पास आता है और अपने जैकेट में से कुछ निकालता है। तभी नोजिन उसे पकड़कर उसे वहीं पर धक्का दे देता है। यहाँ पर नोजिन और उसमें हाथापाई हो जाती है। इतने में ही लेशना वहाँ पर आती है और उसके सिर पर कुछ मार कर उसका खून निकाल देती है। यहाँ पर हमें इसके बाद सच्चाई पता चलती है कि आखिर ये बंदा है कौन। दरअसल डरो मत, ये कोई सीरियल किलर नहीं है या फिर वो जिसने हमारे मिस्टर नोजन का एक्सीडेंट किया था। ये बस एक फ़ैन है और एक रिपोर्टर भी जो कि नोजन की फ़ोटो क्लिक करने के लिए आया था ताकि वो मीडिया को बता सके कि नोजन एकदम ठीक है और वो कहाँ पर है और उसकी हालत कैसी है। यहीं पर सेगी उसकी सारी फ़ोटो डिलीट करवा देता है और कहता है कि ये सब खबरें यहाँ से हॉस्पिटल से बाहर नहीं जानी चाहिए और ये सब मैं इसीलिए कर रहा हूँ, इसलिए आपके लिए यही अच्छा होगा कि अगली बार यहाँ पर नहीं आएगा, क्योंकि आपको पता है अगर पुलिस स्टेशन जाएंगे तो कुछ नहीं होगा, अगर कोर्ट तक भी जाएंगे तो हार आपकी होनी है, इसलिए माइंड योर ओन बिजनेस और नोजिन से दूर ही रहो। जब लीशन अपने घर जाती है तो उसे ऐसा शक होता है कि उसका भाई सुहो उसकी बेस्टी को डेट कर रहा है। तभी उसका भाई एंड वो दोनों मना करते हैं कि नहीं वो दोनों डेट नहीं कर रहे। इसके बाद शना अपने भाई को घर से बाहर निकाल देती है और कहती है कि ठीक है अगर तुम दोनों डेट नहीं करे तो सुहो तुम बाहर ही रहोगे और इस घर में आने की ज़रूरत नहीं है, कल सुबह होते ही अपने वापस घर चले जाना, मेरे फ्रेंड के साथ रहने की ज़रूरत भी नहीं है।
नोजिन वापस घर आता है और जैसा कि लीशना उसकी फियांसी है तो उसके साथ ही रहती है। पर जब नोजिन अपने कमरे में एंटर करता है तो लीशना की फ़ोटो देखकर डर जाता है और सीधा बेड से गिर जाता है। लीशना भी रात में उसे डराने का कोई भी मौका नहीं छोड़ती और वो फिश काट रही होती है जो कि देखने में तो काफ़ी ज़्यादा डरावना था। साथ में वो हर मुमकिन कोशिश करती है और मिस्टर नो को बहुत ज़्यादा डराती है। यहाँ पर वो उसे फ़िश खाने के लिए देती है जिससे मिस्टर नोजिन को एक सख्त नफरत थी, बट अब उन्हें कुछ भी याद नहीं है तो लीशना कुछ भी कर सकती है जो भी वो चाहती है। मिस्टर नोजिन अगले दिन अपनी कंपनी में जाते हैं। यहाँ पर वो सफाई करने वाले वर्कर्स को भी हेलो बोलते हैं, जबकि उन्होंने कभी अपने टॉप एजुकेटर और इंस्ट्रक्टर को भी हेलो नहीं बोला। यहाँ पर वो सभी को काफ़ी अच्छे से ग्रीट करते हैं जैसे उनके काफ़ी जाने माने फ्रेंड हो। सभी काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होते हैं और कहते हैं कि एक मिनट, क्या हमने कुछ गलत सुन लिया, हमारे कान खराब तो नहीं है? मिस्टर नोजिन ने हमें ग्रीट किया, ये तो कभी हो ही नहीं सकता, क्या ये रियल है सच में? यहाँ पर वर्कर्स तो छोड़ो, यहाँ के सारे इंस्ट्रक्टर और प्रोफेसर भी इस बात से काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज थे कि मिस्टर नोजिन के बिहेवियर को क्या हुआ। ये तो हमें कभी गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून का कभी रिप्लाई नहीं देते, बट आज कुछ अलग ही है। इंस्ट्रक्टर किमचा मिस्टर नोजन से मिलने के लिए आते हैं। यहाँ पर वो कहते हैं कि मुझे आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बुरा फील हो रहा है कि आपकी ऐसी हालत हो गई, बट I हो आप जल्दी ही ठीक हो जाएंगे। यहाँ पर मिस्टर नोजन उन्हें बताते हैं कि आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, मेरी फियांसी मेरे साथ है। तभी यहाँ पर इंस्ट्रक्टर किमचा कहते हैं कि क्या लीशना आपकी फियांसी? काफ़ी बड़ा शौक लगता है क्योंकि उनके हिसाब से तो शिना उनकी कभी भी फियांसी नहीं बन सकती। लेकिन इसके बाद वो इस बात को मान लेते हैं और कहते हैं कि ठीक है, ये सब भी हो सकता है। तभी सेगी उनसे बाहर बात करता है और कहता है कि मैं चाहता हूँ कि आप ये बात किसी को भी ना बताएं बिकॉज ये सब र्यूमर बस हमारी कंपनी को ख़राब करेंगे, इसलिए आपको ये सब बताने की ज़रूरत नहीं है। तभी यहाँ पर प्रोफेसर किमचा कहते हैं कि ठीक है, मैं किसी को भी नहीं बताऊंगा। जना का बिहेवियर काफ़ी ज़्यादा चेंज हो गया था। यहाँ पर जो इंस्ट्रक्टर उसे काफ़ी बुरी तरीके से बर्ताव करते थे, वो आज उसे बर्ताव करते हैं तो उठाकर क्लास उनके कपड़ों पर फेंक देती है और कहती है कि आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, मैं अपना ख्याल खुद रख लूँगी और आइंदा मुझसे इतनी ऊंची आवाज़ में बात करने की कोशिश मत कीजिएगा। बिकॉज लीशना को अब किसी बात का डर नहीं था, बिकॉज कुछ दिनों में तो मरने वाली थी। अब जब तक जिंदा हो तब तक कांड करते जाओ यार, ऊपर जाकर सोचोगे कि यार मैं तो ये कर ही नहीं पाई, इसलिए लीशना सारे कर्मकांड अभी कर कर जाएगी। और मिस्टर नोजन का इंटरव्यू होता है। यहाँ पर लीशना को वो अपने लिए कॉफ़ी लाने के लिए बोलते हैं, पर लीशना वही वाली कॉफ़ी लेकर आती है जो कि मिस्टर नोजन को पसंद नहीं है। इसके बाद उसे कहते हैं कि मुझे ये नहीं, मुझे दूसरी वाली पसंद है। तभी लीशना कहती है कि नहीं तो कुछ भी याद नहीं था, कॉफ़ी का कैसे याद है? कोई बात नहीं, लेकिन मुझे ऐसे ऑर्डर देना बंद कर दो बिकॉज मैं तुम्हारी फियांसी हूँ और अब मैं तुम्हारी कोई बात नहीं सुनने वाली, वो तो सबके सामने सुननी पड़ती है। नोजन के राइवल यांगते उनसे मिलने के लिए आते हैं बिकॉज नोजन आज फाइनली काफ़ी दिनों बाद अपनी ऑनलाइन क्लास करने वाले थे और इसी के लिए सारे जो टीचर्स हैं वो तैयार हो रहे थे बिकॉज नोजन आखिर इस कंपनी का सीईओ है तो उसे पहले ही अपनी ऑनलाइन क्लास स्टार्ट करनी है, इसी के लिए सभी लोग काफ़ी एक्साइटेड भी थे।
मिस्टर नोजन की एक्स गर्लफ्रेंड युंगसू को पता चलता है कि मिस्टर नो को सच में एमनेशिया है और वो सब कुछ भूल चुका है। इसके बाद वो कहती है कि अगर नोजन सब कुछ भूल चुका है तो उसे वो भी चीज़ याद नहीं रहेंगी जब हमारा ब्रेकअप हुआ था, मतलब हम अब नई शुरुआत कर सकते हैं और मैं इसके लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड और तैयार भी हूँ बिकॉज मैं उस पुरानी यादों को अभी तक नहीं भूल पाई हूँ। आई होप हम नई शुरुआत अच्छे से करें। इन मैडम को क्या पता कि मिस्टर नोजन की इस लाइफ में कोई और ही इंटर कर चुका है। कांगमिन अभी तक अपनी ज़िंदगी ऐसे ही स्पॉइल कर रहा था, ड्रिंक कर कर और यहाँ पर गैम्बलिंग कर कर। इसके बाद उसे पता चलता है कि मिस्टर नोजन को सच में एमनीशिया है और उसे कॉल आता है। इसके बाद नोजन से मिलने के लिए जाता है। यहाँ पर नोजन कहता है कि एक्सक्यूज़ मी, क्या हम जानते हैं एक दूसरे को? तभी यहाँ पर कांगमिन कहता है कि क्या इसकी सच में याददाश्त चली गई? इसके बाद नोजन उसके पास आता है और कहता है कि क्या हम दोनों एक दूसरे को जानते हैं? आपकी शक्ल काफ़ी जानी पहचानी लग रही है। इसके बाद कांगमिन काफ़ी कोशिश करता है अपनी अपनी आइडेंटिटी छुपाने में कि कहीं नोजन उसे पहचान ना जाए। यहीं पर नोजन उसे कहता है कि तुम पागल इंसान, मुझे अच्छे से याद हो, कांगमिन, तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें भूल जाऊंगा? इसके बाद वो कहता है कि तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे लिए मेरी याददाश्त जा चुकी है? नहीं, तुम्हारे लिए तो मेरी याददाश्त हमेशा रहेगी। और सरप्राइजिंगली हमें अब पता चलता है कि मिस्टर नोजन की याददाश्त कभी गई ही नहीं थी, उन्हें अभी तक सब कुछ याद है, बट पता नहीं वो ये नाटक क्यों कर रहे हैं, शायद कुछ बड़ा करने के लिए। अब वो तो हमें बाद में ही पता चलेगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you so much guys for watching.